चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकोन का दबाना ना भूले ताके आपको मिल सके हमारा लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं A2Z Unboxing and Review का चैनल और आज के इस वीडियो में हम देखेंगे तो चली इसको Unboxing करके देखते हैं इसमें क्या क्या चीज है और यह किस तरह से चलता है ठीक है पेकिंग बहुत ही अच्छी तरह से किया गया है आप देख लेते हैं बहुत ही अच्छी तरह से पेक किया गया है यह देखिए इलेक्ट्रिक हैर क्लिपर लिखा गया है और जो के है F5C कमपनी का और जो है RF666 मॉडल है और यहाँ पर उन्होंने दिया है उनका कस्टमर के नमबर अगर कोई प्रॉब्लम हो तो यहाँ पर आप कॉल कर सकते हैं और इस तरब भी देख लेते हैं यह है 220 से लेकर 240 वोल्ट तक 50 हर्ज का है 10 वाट का है यह मसीन और यहाँ पर फाइन ब्यूटी इंस्ट्रुमेंट लिखा गया है और यह मैड इन चाइना और इस तरब भी कमपनी का लोगो है ठीक है और इसके पीछे या फिर कहीं भी इसका प्राइस कुछ लिखा नहीं है पर मैं आपको बता देता हूं यह उसका मॉडल है और आप इसके अंदर भी देख लेते हैं क्या है और इसमें आपका दिया गया इंस्ट्रेक्शन सब पर लीजेगा अच्छा होगा साइड में कर लेते हैं और इसके अंदर क्या है यह देखिए एटाच्मेंट दे रहे हैं और इसके अंदर यह तीसरा साब सफाई के लिए चोटा सा ब्रस है एक ओल दिया गया है मसीन में डालने के लिए स्मूथ ली चलने के लिए और इस गलर और कुछ भी नहीं है इसलिए हम एक बॉक्स को साइड में कर लेते हैं और यह रहा आपका वह मेंन चीज यहां पर अगर देखें तो देखें यह आपका लोगो दिखाए दे रहा है क्लिए यह आधार यह का ओले और यह वाला क्लिप खोल देते हैं ग्रिकें यह एलाइजमेंट सही है देख सकते हैं पूरी तरह से सही है और यह जो है आपका आगे पीसे जाने के लिए देखें हैं बहुत ही हैबी वेट है अगर आप कहीं पर दिबार पर अगर इसको टांगना चाहते हैं तो यह आपका दिया गया है ूप जैसा टेक है और इस वाइर का भी length हम देख लेते हैं तो हम इसका वाइर का length भी देख लेगते हैं कितना है यह लगभग का 1.5 meter का आपका व्यार दिया गया है जो कि भूत अच्छी बात है अभी कि मैं इसका function के बार में आपको detail में बता देता हूँ अभी इसको में power on करके भी आपको दिखा देता हूँ अभी मैंने इसको power connect कर लिया है अभी मैं इसे चला के देखता हूँ यह देखिए अभी machine में एक sound आ रहा होगा जो आपके यह भाइब्रेट हो रहा है बहुत थी एक यहाँ पर यह जो switch है जब आप इसको आगे पीछे करते हैं और अगर आप इसको lock करना चाहते हैं अगर इसको lock करना चाहते हैं तो यह आपको आसान होगा तो मैं दिखाता हूँ देखिए जैसे ही मैंने इसको आपको आगे किया और इसको पीछे से खीच लिया तो इसमें यह वाला जो चीज़े इसको लॉक करता है और यह आपका पाउर अपका बटन है ठीक है और एक बात जो मैं आपको बता रहा है और बहुत ही अच्छा क्वालिटी का है अगर आप इसको पर्चेस करते हैं तो बहुत अच्छी बात है दूसरे मॉडल भी आता है और कु इसमाल करने से पहले इस ओयल को यहाँ पर आपको डालना होगा तो यह क्या होगा जो ब्लेड जो घिसता है दोनों के बीच में वह क्या होता है बहुत दिन तक चलता है और बहुत यह आपका अच्छा एफिसिंसी देता है और इसको आप इस ब्रस के इस्तेमाल से आप इसक साब भी कर सकते हैं ठीक है और जैसे कि मैंने बताया था पहले इसका प्राइज लगबग 700 से लेके 900 के बीज में आता है और बहुत हैबी कि अपने इसाब से आप इसका जैसे भी आप करते चाहें तो इसे कैसे अगर आप अपना अपना जो ब्यार्ड है उसको आप अगर ट्रिम करना चाहते हैं तो कोई भी एक्टेंशन लेने का जरूर नहीं है बस ऐसे ही आप इसको इसको इस्तिमाल कीजिए तो आपका क्या होगा ट्रिमिंग हो जाएगा आज़ा करते हैं आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा होगा, अगर अच्छा लगए तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूले और अगर आपके मन में कोई भी कन्प्यूजन हो, तो प्लीज कमेंट सेक्षन में कमेंट करके लिखे, मैं आपको जल से जल उसका एंसर देने का कोशिज करूँगा तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, धन्यावाद हैवे नाज़डे कि अवाद झाल आपके में चुजज करके लिए नाज़खने कोशिए, झाल झाल आपके में आपके लिए हैवे कोशिए, जसक्राइब हुआ हैवे भी करेंगा